नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा तिवारी रियरेस्टोलोजी से दोस्तों आज मैं शनी की साढ़े साती और धाया के बारे में बात करूँगी जानेंगे उसके लक्षण और उसके उपाय के बारे में दोस्तों शनी की साड़े साती और ढहिया हर व्यक्ति के जीवन में आती है शनी की साड़े साती लाइफ में तीन बार तो जरूर आती है अगर आती है तो ये जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति के जीवन में कठिनाईया सुरुवात से ही आने लग जाए कभी जब सणी की साड़े साती आती है तो शुरुवात में व्यक्ति को धाई साल तकलीप होती है उसके बाद तकलीपे कम हो जाती है और कभी-कभी जब सुरुवात में सड़े साती लगती है तभी से परेशानिया शुरू हो जाती है तो इसके जानते हैं लक्षन क्या होते हैं जब शनी की साड़े साती शुरू होती है अगर सनी की साड़े साती शुरू है तो जीवन में अगर परेशानिया आ रही है अगर शनी खराब रिजल्ट दे रहा होता है तो ब्यक्ति के प्रॉपर्टी से संबंदित विवाद हमेशा खड़े हो जाते हैं भाईयों में नहीं बंती आपस में कलाह बनी रहती है गलत संगत में व्यक्ति पढ़ जाता है काम होते होते रुख जाते हैं काम में देरी होती हैं हमेशा कुछ नकुछ बिमारियां ऐसी लगी रहती है जो लंबे समय तक चलती रहती हैं अगर जीवन में इस तरह की तकलीफे आ रहे हैं शनी से संबंदित तो आपको छोटे-छोटे उपाई करके शनी से जो दुस्प्रभाव मिल रहे हैं उसमें अच्छे परिणाम ला सकते हैं संबंदित तक चलती हैं अगर जीवन में इसमें आपको दिरे-धीरे फाइदा होना शुरू हो जाएगा दूसरा उपाई हैं आपको शनी वार के दिन पीपल के ब्रिक्ष में कच्चा सूत बांधना है कच्चा सूत बांधने के बाद आपको वहां बैट करके शनी मंत्र का जाप करना है शनी मंत्र है ओम शम शनेशराय नमह इस मंत्र का जाप आपको लगातार वहां बैट करके 108 बार करना है उसके बाद आपको घर आ जाना है शनी वार हर शनी वार के होती हैं लेकिन साड़े साती का जो दूस प्रभाव है आदमी के जीवन में देखने को जरूर मिलता है अच्छा हो या बुरा हो उसके प्रभाव जरूर देखने को मिलते हैं दोस्तों अगला उपाई यह है आपको ऐसा करना है यह शनी का महा उपाई है अगर बहुत बड़ी परिशानी चल रही है, तो आपको ऐसा करना है, शुक्रवार की रात को आपको काले चने भीगा देने हैं, सनिवार की सुबह आपको एक काला कपड़ा लेना है, उस काले कपड़े में इस काले चने को भीगे हुए रखना है, उसमें हल्दी की गाठ रखनी है, लोहे की कील प्रवाय दौल नानी है। और अपने उपर से साथ बार उतार करके, इस पोटली को आप ऐसे जगह पर डालें, जहां जल हो, जल का प्रवाह अच्छा हो, हूस जगह पर डालें, जहां मचलिया हो। ऐसा अगर करते हैं हर शनीवार के दिन लगातार अगर 10-11 सनीवार तक कर लेते हैं तो आपको साधे साती से संबंदी जो परिशानी चल रही है बड़ी-बड़ी उसमें आपको राहत जरूर मिलेगी दोस्तो ये उपाय करके देखिएगा आपकी परिशानी धीरे-धीरे खतम होगी आपके जीवन में खुशियां आएंगी दोस्तो अगली बार नई जानकारी नए उपाय के साथ हिर मिलेंगे तक तक के लिए जै माता दी